तो रीोजिया कि यहीं कि ग्वेट चैनल इसकोच तो और हमारे हैर चैनल आई इसकोच पर आपका अस्फायगत थो चलिए आज हम लोग निब्लिस पढ़ना सुरूब करते हैं इंग्लिस में आज तेंस पढ़ेंगे इंग्लिस तेंसिल अप Alert जैसे है क्या सबील जानते होंघ कि त्री टाइबड टेंस होते है जुसमें सी अपर हैः पर सेज्टरैंड तेन्स को हम वर्तमान काल कौल कर पाश टेंस पाश टेंस को हम लोग भूत काल बोलते हैं और फ्यूचर टेंस फ्यूचर टेंस को हम भविश्यकाल बोलते हैं तो परजेंटेंस वर्तमानकाल मतलब जो अभी पुरंत में आप जो काम कर रहे हैं वो वर्तमानकाल में बहुत काल जो आपने इसे पहले कर लिया है अभवी सिकाल जो कि आप आगे करेंगे तो वर्व में ती ता ये सब चीज़ें आती हैं वर्व में पाच टेंस में था थी किया किये ये चीज़ आती है वह इस काल में करूंगा करूंगी इस तरह की चीज़ें आती हैं वर्व में तो अब इनको हम Tenses में use कैसे करते हैं, इसके लिए आपको Tense पढ़ाए जाएंगे, Present Tense हो गया, Present Tense में आपने देखिए, Present Tense में, Present Tense के लिए भी आपको, हर सब के 4, 4 types Tense होते हैं, Present Tense में, Present Indefinite, Present Indefinite, Definite Tense, उसके बाद होता है present continuous tense इसके बाद होता है present perfect tense और इसके बाद होता है present इसी तरह से आप देखेंगे past में भी यह देखें पास्ट का भी पास्ट इंडिफनिट टेंस उसके बाद बोलते रही है आप लो पास्ट कांटिन्वा स्टेंस past इस पास्ट परफेक्ट टेंस और पास्ट परफेक्ट इस कांटिन्वाज टेंस इस इस इसी तरह से आप देखेंगे कि फ्यूचर में भी यह देखिए कि फ्यूचर के भी फोर टाइप सोते हैं तो पहला हो गया आपका फ्यूचर इंडिफनिट तेंस दूसरा हो गया फ्यूचर कांटिनिवस तेंस तीसरा हो गया फ्यूचर परफेक्ट टेंस और चौथा हो गया फ्यूचर परफेक्ट कांटिनियर टेंस तो यह आपके फोर टाइम टेंस हो गया है तो अगर आपको आज का वीडियो अगर आप लोगों को पुम्ज़ है आप लोग के लिए हल्पुल हो तो इसको प्लीज आप लोगों चरूर करिये चैनल को और यून्होंने सब्सक्राइब किया है उनको जाए बहुत जादा थैंक यूचर जादा शेयर करिए ताकि और लोगों के लिए ल कि सब्सक्राइब लाइक और आपका गुरूप होगा वाटसप पे तो उस पर आप वीडियो से एर करिए जिसे ज्यादा से ज्यादा लोगों को लाप सके मिल सके तो आप चलिए यह वीडियो आप लोगों को ज्यादा लंबी नहीं इतने में आप लोग काफी कुछ समझ ग किस कंडिशन में प्रजेंट इंडिफनित बना जाता है किस कंडिशन में प्रजेंट इंडिफनित बना जाता है किस कंडिशन में प्रजेंट इंडिफनित बना जाता है और कैसे बना जाता है किस कंडिशन में प्रजेंट परफेक्ट होता है किस कंडिशन में प्रजेंट तो आज के लिए ये वीडियो यही तक और फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में आपसे थैंक्स, I hope कि ये वीडियो आप लोगों को काफी helpful होगी आपको आगे बढ़ने के लिए आपको इंग्लिज के टेंसे समझने के लिए तो थैंक्यू फ्रेंड्स and थैंक्यू शुडेंड्स गुड़ देर